अगर अल्पसंख्यक आयोग के चेयरमैन ने 24 घंटे का अल्टीमेटम दिया है तो यूं ही नहीं दिया है। पुलिस चाह कि अगर मुस्लिम कम्युनिटी के का कोई भी लड़का अगर इस तरीके की एक हल्की सी टिप्पणी कर दे किसी भी धर्म पे, खास करके हिंदू धर्म पे इस भारत में, तो उस पे यूएपीए लग जाएगा। मैं कह रहा हूं कि बिरयानी खा के सोना बंद कीजिए आप लोग। क्या हो रहा है बिहार में, इस पे नजर रखिए। तरार एसपी साहब करते हैं। मुझे उम्मीद है कि इस मामले को भी जल्द से जल्द शॉर्ट आउट
और इसे हम बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। आप अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और कमेंट में बताइए, अगर आपको पता है कि ये लड़का कहाँ का है तो कमेंट में हमें बताइए कि इसका एड्रेस क्या है। हम उससे जाके हम मिलेंगे अगर प्रशासन नहीं मिल पा रही है। जो दिया गया था सोशल मीडिया पर अंदर अड़तालीस घंटा बीत गया।
अड़तालीस घंटे बीत गए जनाब।
अब आप बिहार में अभद्र गाना सुना जाता है और काफी लोग ऐसे देखते आ रहे हैं कि बिहार में कई सिंगर हैं जो अपने आप को सिंगर बताते हैं, हालांकि वो सिंगर होते नहीं हैं और अभद्र गाना, बेहुदा गाना गाते हैं और अपने आप को सिंगर कहते हैं। उसी तरीके से एक लड़का है सिवान का, अभी तक उसका तो पता नहीं चल पाया है, हालांकि वो रहने वाला सिवान का ही है और बहुत जल्द पता भी चल जाएगा कि वो कौन है। उसका नाम फेसबुक पर अर्जुन अजूबा से ही उसका फेसबुक आईडी है। उसका फॉलोअर्स भी कुछ काफी नहीं है, 4.9 के फैन है, फॉलोअर्स नहीं है, फ्रेंड्स है उसके। और वो ए, मुसलमानों के ऊपर अभद्र गाना गा रहा है। उसे हम गाना भी नहीं कह सकते हैं, लेकिन वो नमाज के ऊपर, इस्लाम के ऊपर, इस तरीके से कई तरह के वो गाना गा, गा रखा है। और कई दिनों से उसके ऊपर एक्शन लेने के लिए कई लोग इस तरीके का टिप्पणी कर रहे हैं। फेसबुक पर काफी लोगों ने उसको शेयर किया है कि इस तरीके का जो गाना गाया उसको जल्द से जल्द गिरफ्तार गिरफ्तार किया जाए। हालांकि बिहार में अगर देखा जाए या सिवान में अगर देखा जाए तो कई लोग हैं वैसे जो रहनुमा बनते हैं मुसलमानों का, मुसलमानों की बात करते हैं, राजनीति के लिए एकदम सामने उतर जाते हैं कि हम हैं मुसलमानों का नेता। मुसलमानों के नेता के लिए काफी आजकल आप देख ही रहे हैं, काफी लड़ाइयां भी चल रही है। तो हम आज बात करें कांग्रेस के नेता हमारे साथ जावेद अली जी हैं, इनसे हम बात करेंगे कि इस तरीके का जो गाना गाया गया है किस हद तक सही है, किस हद तक गलत है, और इसके लिए आपका कौम जो माइनॉरिटी कौम है वो क्या एक्शन ले रही है। बिहार में कई दिग्गज नेता हैं जो अपने आप को मुसलमानों का रहनुमा बताते हैं। क्या कहिएगा, इस तरीके का अभद्र गाना गाया जा रहा है, उसको गाना तो हम नहीं कह सकते हैं, इस तरीके का गाना गा के अपने आप को ट्रेंड करने के लिए इस तरीके का अभद्र चीजें परोसा जा रहा है समाज में, इसको लेकर आप क्या कहेंगे, क्या एक्शन आप आप लोग लीजिएगा?
वो अर्जुन अजूबा जो है उसने पूरे मुसलमानों के, सिवान ही नहीं पूरे बिहार, भारत और भारत से बाहर भी जो अब्रोड में रहने वाले भारत के लोग हैं, सबके सेंटिमेंट को भड़काने का काम किया। कहीं ना कहीं वो ये चाहता है कि टीआरपी के लिए ही सही, लेकिन मुझे लगता है कि वो कहीं ना कहीं उसके ऊपर आरएसएस का या बीजेपी का हाथ ज़रूर है। अन्यथा उसकी इतनी औकात नहीं है जो उसका बैकग्राउंड मैं देख रहा हूँ फेसबुक पे कि वो इतना बड़ा कांड कर सके और इतनी बड़ी चुनौती दे सके। और रही बात आपने जो कहा मुसलमानों की क़यादत की, मुसलमानों की सियासत की और मुसलमानों की रहनुमाई की, तो मैं समझता हूँ कि अगर अगर आपकी क़यादत से, आपकी सियासत से, आपकी रहनुमाई से अगर आपका धर्म शास्त्र यानी आपका जो प्रैक्टिस ऑफ फेथ है वो महफूज नहीं है, तो आप नाम निहाद के मुसलमान हैं। आपको मुसलमान कहने में भी मुझे शर्म आ रही है कि वैसे लोगों को मुसलमान कहा जाए जिनके सीने में अल्लाह के लिए भी कुछ नहीं है, नमाज के लिए भी कुछ नहीं है, रोज़ा के लिए भी कुछ नहीं है। यानी जो पांच पिलर ऑफ इस्लाम हैं उनके लिए अगर आपके दिल में कहीं भी जगह नहीं है और उसके लिए आप कुछ भी करने में सक्षम नहीं है तो फिर बेकार है आपकी ज़िंदगी। और रही बात तो इस पे, तो इस इशू पे मैंने देखा था द इंटरव्यू इंडिया के इंटरव्यू में कि जो चेयरमैन है अल्पसंख्यक आयोग के रियाजुल हक राजू साहब, तो उन्होंने बाजाबता तौर पे ऑन कैमरा कहा कि with in twenty four hours कार्रवाई करेंगे सिवान एसपी। और मैंने और उन्होंने ऑन कैमरा ही एसपी साहब को फोन लगाया, लेकिन कार्रवाई के नाम पे मैं आज दिन भर, कल भी आज भी, यानी तकरीबन 48 घंटे हो गए, मैं लगातार उनकी प्रेस विज्ञप्ति जो फेसबुक पे आईडी पे रिलीज करते हैं उसको मैं लगातार देख रहा हूँ, वॉच कर रहा हूँ कि हो सकता है अब अर्जुन अजूबा की बारी आए, लेकिन जीरो बट्टा सन्नाटा है। तो इसके लिए एसपी साहब तो अपना काम करेंगे ही, लेकिन एक बात साफ हो गई कि चमचागिरी करके और 18 परसेंट मुसलमानों के सो कॉल्ड नाम निहाद कायद रहनुमा या सियासतदान की शक्ल में अपने आप को प्रोजेक्ट करके आप किसी आयोग के चेयरमैन बन सकते हैं, मदरसा बोर्ड के चेयरमैन बन सकते हैं, आप अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री बन सकते हैं, लेकिन आप मुसलमान हैं नहीं।
आप मुसलमान हैं नहीं।
क्योंकि इस तरीके का जो समाज में देखा जा रहा है, कुछ भी परोसा जा रहा है, मतलब सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं, हर धर्म के लिए, क्योंकि आप किसी भी धर्म के ऊपर आप टिप्पणी नहीं कर सकते हैं, गलत गाना नहीं गा सकते हैं और उस तरीके का गाना गाया जा रहा है, कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा है।
अरे भैया, अरे अरे मैं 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 अपनी बात इसलिए कर रहा हूँ कि अगर मुस्लिम कम्युनिटी के का कोई भी लड़का अगर इस तरीके की एक हल्की सी टिप्पणी कर दे किसी भी धर्म पे, खास करके हिंदू धर्म पे इस भारत में, तो उस पे यूएपीए लग जाएगा साहब, डायरेक्ट यूएपीए लगेगा। तो फिर इसमें क्यों, इसमें इतना डिले क्यों, इसमें आखिर भेदभाव क्यों? और रही बात जो तमाम लोग हैं, तमाम लोग हैं, मैं कह रहा हूं, सीधी तौर पे कह रहा हूं कि बिरयानी खा के सोना बंद कीजिए आप लोग। क्या हो रहा है बिहार में, इस पे नजर रखिए। और खास करके जब आपके, आपका जो ईमान है, मुकम्मल ईमान, जिस ईमान की आप बात करते हैं, जिसकी बुनियाद पे आप मुसलमान हैं और जिस बुनियाद पे आपको वो पद मिला है, जब आप उस कम्युनिटी के लिए कुछ नहीं कर सकते, जब आप अपने दीन की हिफाजत आप नहीं कर सकते, तो आप किस बात के मुसलमान हैं भैया? रही बात, तो मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं, नुपुर शर्मा का आपने नाम सुना होगा।
हम्म।
उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर,
टिप्पणी किया था।
हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर उन्होंने एक टिप्पणी की थी। हमला उनका भी बड़ा था, लेकिन उन्होंने टिप्पणी किया तो जिसको मुसलमानों का विरोधी कहते हैं, मोदी जी को या अमित शाह को, तो देर से ही सही लेकिन एक्शन हुआ उनके ऊपर और आज तक वो भूमिगत हैं, दिखी नहीं किसी भी टेलीविजन शो में या किसी भी कैमरा पे।
हम्म। हम्म।
इतनी हिम्मत नहीं हुई नुपुर शर्मा की कि वो कहीं दिखाई दे दे और उन्हें भारतीय जनता पार्टी से निष्कासित कर दिया गया। लेकिन अफसोस है कि 18% मुसलमानों के दम पे जो चुनाव जीत के आते हैं, महागठबंधन हो के नेता हो या फिर जो सेकुलरिज्म के नाम पे जो सरकार चल रही है, यानी, यानी देखिए नंगापन देखिए कि यहां कौन है चेयरमैन, अल्पसंख्यक आयोग का चेयरमैन राजद का, मदरसा बोर्ड का चेयरमैन जदयू का, अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री जदयू का, है?
माइनॉरिटी के चेयरमैन हैं।
और एक नेताजी भी दिखे थे, वो, वो भी कह रहे थे कि आ, क्या बोलते हैं, चटपट झट की सरकार है, पटना में रहते हैं, ज्यादा आना जाना करते हैं, लालू प्रसाद के घर पे ज्यादा आना जाना, दस सर्कुलर रोड पे ज्यादा आते जाते हैं, वो भी बड़े वाले हैं, छोटे वाले नहीं हैं, लेकिन उनका भी जो कमिटमेंट था विद इन ट्वेंटी फोर आवर, तो उनका भी हवा निकल गया, अल्पसंख्यक आयोग के चेयरमैन का भी हवा निकल गया, मदरसा बोर्ड के चेयरमैन साहब तो सोए हुए हैं बेचारे, वो तो कह रहे हैं कि नहीं जोहर की नमाज ही नहीं पढ़नी है, पहले क्लास करना है। ऐसा भी वीडियो चल रहा है तेजी से, और उनका बजाते ये तो रिटर्न में एडवाइजरी है, उनकी लेटर है हर मदरसा को। तो ऐसे लोगों से, और कारी शुएब, कारी शुएब वो तो भाई इस्लाम के बहुत बड़े शिक्षाविद हैं, कारी हैं, उनको भी स्पून टाइप पॉलिटिक्स करके विधान परिषद में। तो ये सारे मुर्दा लोग हैं। मैं इसलिए कह रहा हूं कि चमचागिरी की राजनीति करने से और मुसलमानों के दम पे आप बन जाएंगे, किसी आयोग का चेयरमैन या मिनिस्टर या कुछ भी विधान परिषद में चले जाएंगे, ये अलग बात है, लेकिन औकात की राजनीति ये अलग बात है। औकात और दम नेता में, जिस नेता में होती है, उसकी एक आवाज पे सरकार नाचने लगती है, जो इन लोगों में नहीं है।
24 घंटा बीत गया, गिरफ्तारी का जो टाइमिंग जो दिया गया था सोशल मीडिया पर आकर, 48 घंटा बीत गया।
48 घंटे बीत गए जनाब।
अब आप क्या उस पर कहना चाहिएगा?
नहीं, मैं तो कहूंगा कि कहीं ना कहीं सिवान के एसपी साहब जो हैं वो भी मुसलमानों के सेंटिमेंट से खेलने का प्रयास कर रहे हैं, इस मामले को हल्के में ले रहे हैं। लेकिन हम लोग तो पब्लिक लाइफ में हैं और सोशल एक्टिविटीज हम लोग रखते हैं, तो हम लोग देख रहे हैं कि लोगों के बीच ये काफी चर्चा का विषय है कि इस तरीके से कोई कैसे कर सकता है, इतनी बड़ी, इतना, यानी इसको क्या कहें,
बोलने में भी शर्म आ रहा है।
इसको मैं अपनी जबान से बोल भी नहीं सकता कि हमारे नमाज के बारे में, हमारे रोजा के बारे में, हमारे कलमा के बारे में, हमारे अलमाइटी अल्लाह गॉड के बारे में इस तरीके की कोई उनके ऊपर नाअहली करे और इस तरीके का सॉन्ग बनाए और उसको गाए और फिर उसको फिल्माया जाए किसी औरत के साथ इंडिकेट करके और इस तरीके का, तो इसमें सिर्फ वही नहीं है। इसमें मैं एसपी साहब से चाहूंगा कि एसपी साहब आप नंदिनी स्टूडियो को भी, उसका लोकेशन शास्त्री नगर दिल्ली में मिल रहा है उस नाम का, जरा उसको भी आप टटोलिए कि नंदिनी स्टूडियो आखिर है किसका, जो इस गाने को रिकॉर्ड किया है, और ये पंगा म्यूजिक कौन है, और अर्जुन अजूबा तो है ही। तो मैं तो चाहूंगा कि एसपी साहब से, और मैंने लेटर लिखा था, सेम डे लिखा था, आपने देखा होगा मेरे फे, फेसबुक आईडी पे इंग्लिश में मैंने उनको एसपी साहब को अवगत कराया था, फिर उसके बाद उसका हिंदी रूपांतरण भी उनको भेजा गया, मैंने फेसबुक पे ही खुला खत डाला था। लेकिन आज आपके कैमरे के माध्यम से मैं कह रहा हूँ कि जिस तरीके से अन्य कांडों का उद्भेदन हमारे तेज तरार एसपी साहब करते हैं, मुझे उम्मीद है कि इस मामले को भी जल्द से जल्द शट आउट करें और इसका जो दोषी है उसको जल्द से जल्द जेल की सलाखों में भेजने का काम करें और जो तभी जा करके जो बिहार के, सिवान के और अपने देश और दुनिया के तमाम मुसलमानों की जो भावनाएं आहत हुई हैं उसको थोड़ी सी सुकून मिलेगी जब उसके ऊपर एक्ट होगा, एक्शन होगा और कार्रवाई होगी। अगर अल्पसंख्यक आयोग के चेयरमैन ने 24 घंटे का अल्टीमेटम दिया है तो यूं ही नहीं दिया है। पुलिस चाह दे पुलिस चाह दे तो पताल लोक से निकाल के लाएगी और उसका सीडीआर खंगाल दिया जाएगा।
तो क्या नहीं कर सकती है?
ये पांच मिनट का काम है, विद इन फाइव मिनट्स मामला फिनिश। अब क्या बात है, क्या वजह है कि भाजपा की सरकार केंद्र में है और भाजपा की प्रवक्ता थी नूपुर शर्मा, तो उन पे कार्रवाई हो गई, वो आज तक भूमिगत है। लेकिन यहाँ मुसलमानों के मसीहा कहे जाने वाले लालू यादव की पार्टी की सरकार है, तेजस्वी यादव की पार्टी की सरकार है, नीतीश कुमार की सरकार है, महागठबंधन की सरकार है और सब लोग सेकुलरिज्म में विश्वास करते हैं, तो फिर एक खास मुस्लिम धर्म के, इस्लाम धर्म के ऊपर इस तरीके की अभद्रता और उस पर कार्रवाई नहीं, ये अपने आप में बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है।
बहुत बड़ा बात और इसे हम बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। आप अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और कमेंट में बताइए, अगर आपको पता है कि ये लड़का कहाँ का है तो कमेंट में हमें बताइए इसका एड्रेस क्या है। हम उससे जाके हम मिलेंगे, अगर प्रशासन नहीं मिल पा रही है तो हम उसे मिलेंगे, हम उसे पकड़ के प्रशासन को देंगे। क्योंकि अब वो मतलब ये नहीं कि सिर्फ मुसलमानों के लिए गाना गाया है तो हमें बुरा लग रहा है, वो किसी भी कौम के लिए अगर गाना गाता है, कोई भी गाता है तो वो गलत है और उसे गिरफ्तार किया जाना चाहिए। और अभी तक कोई एक्शन नहीं लिया गया, जिला प्रशासन के द्वारा अभी तक कोई एक्शन नहीं लिया गया और ना ही अभी तक कोई एक्शन देखा देखने को मिल रहा है। तो अगर आपको पता है कि ये लड़का कहाँ का है तो आपसे गुजारिश है, आग्रह है कि आप कमेंट में जाके उसका उसका एड्रेस बताइए, हम उससे मिलने का पूरा प्रयास करेंगे। और ये वीडियो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।